नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल Malti Sharma पर। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि घर के तवे और कढ़ाई का वास्तुशास्त्र में क्या महत्व है। दोस्तों, वास्तुशास्त्र में बहुत सी ऐसी वस्तुओं के उपयोग के बारे में बताया गया है जो व्यक्ति के जीवन पर अच्छा या बुरा प्रभाव डालती हैं। अगर घर के बर्तनों को भी सही स्थान पर ना रखा जाए तो इससे भी व्यक्ति के शारीरिक, मानसिक, आर्थिक और स्वास्थ्य संबंधी मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है। आज हम बात करेंगे कि रसोई घर में सबसे ज़्यादा प्रयोग में लाए जाने वाले तवे या कढ़ाई के बारे में। तवे और कढ़ाई को अगर वास्तु के मुताबिक रखा जाए तो इससे भी घर में सुख, समृद्धि और धन धान्य की बढ़ोतरी होती है। ये भी घर के लोगों की किस्मत को चमका सकता है। तो आइए आज हम बात करते हैं तवे और कढ़ाई को उपयोग करते समय किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो कर लें, ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। दोस्तों, वास्तु के अनुसार तवे को हमेशा चमका कर रखना चाहिए, क्योंकि कहा जाता है कि जितना किसी घर का तवा चमकता है उतनी ही उसकी किस्मत भी चमकती है। अगर आप भी चाहते हो कि आपकी किस्मत हमेशा चमकती रहे तो तवे की सफाई का खास ध्यान रखना चाहिए। तवे को चमकाने के लिए आप नींबू पर नमक लगाकर तवे पर रगड़ें, फिर उसे साफ पानी से धो लें। नंबर दो, वास्तु के अनुसार तवे और कढ़ाई की पवित्रता का भी खास ध्यान रखना चाहिए, यानी कि तवे और कढ़ाई को कभी भी जूठा नहीं करना चाहिए, ना ही इन पर जूठा भोजन रखना चाहिए। जिन घरों में इनकी पवित्रता का ध्यान नहीं रखा जाता वहाँ कर्ज की समस्या रहती है और आर्थिक समस्या का भी सामना करना पड़ता है। अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में बरकत रहे और सुख शांति हमेशा बनी रहे तो कभी भी टूटे तवे का या कढ़ाई का उपयोग ना करें और हमेशा इसकी सफाई का ध्यान रखें। नंबर तीन, दोस्तों, तवे या कढ़ाई को कभी भी तीखी या धारदार चीज़ से खुरचना या साफ नहीं करना चाहिए। इससे घर में दरिद्रता आती है। अगर तवा या कढ़ाई जल जाए, उसको पानी में डालकर रख दें, फिर धीरे से उस पर जली सामग्री को हटाएं और साफ करें। कभी भी गंदे तवे या कढ़ाई को उपयोग ना करें और हमेशा उसको साफ करके ही रखें। अगर आप ऐसा करते हैं तो राहु का प्रभाव बढ़ जाता है। इससे घर में रहने वाले लोगों की उन्नति और आर्थिक स्थिति पर भी असर होता है। नंबर चार, दोस्तों, कभी भी तवे को खुले स्थान पर ना रखें। जब भी इसकी ज़रूरत ना हो, इसको साफ करके किसी ऐसे स्थान पर रखें जहां किसी बाहरी व्यक्ति की नज़र इस पर ना पड़े। इसलिए जब इसकी ज़रूरत ना हो तो इसको बर्तनों वाले रैक में या अलमारी में रखें और सुबह धोकर ही इसको यूज़ करें। नंबर पाँच, तवे या कढ़ाई को कभी भी उल्टा करके ना रखें, क्योंकि ऐसा करने से घर में लड़ाई झगड़ा और घर की शांति भंग होती है, बनते काम बिगड़ते हैं और आर्थिक परेशानियों का सामना करना पड़ता है और अन्न धन की भी कमी हो सकती है। नंबर छः, गरम तवे को कभी भी पानी में नहीं डालना चाहिए और ना ही गरम तवे पर पानी के छींटे डालने चाहिए। ऐसा करने से जो छन छन की आवाज़ आती है, वो आवाज़ घर के सदस्यों के जीवन में परेशानियां ला सकती है। नंबर सात, रात को खाना खाने के बाद तवा या कढ़ाई साफ करके ही सोना चाहिए। इनको गैस के दाईं तरफ रखना चाहिए, क्योंकि इस तरफ माँ अन्नपूर्णा का स्थान होता है और धन धान्य की वृद्धि होती है। नंबर आठ, जब भी खाना बनाओ सबसे पहले तवे पर एक चुटकी नमक डालो, फिर थोड़ा उसको गर्म होने दो और उसके बाद कपड़े से उसको साफ कर दो। उसके बाद पहली रोटी गाय के नाम की बनाओ और लास्ट में एक रोटी छोटी सी पकाकर जब वो एक तरफ से पक जाए तो उसको उल्टाकर गैस को बंद कर दो। उस रोटी को कुत्ते को डाल दो। अगर कुत्ता ना मिले तो पक्षियों को भी डाला जा सकता है। इससे घर में सुख शांति का वास होता है। आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलती हूँ किसी अच्छी बात के साथ। Thank you.